दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने चंपा का फूल लेकर आया हूँ। दोस्तों, इस चंपा के फूल को गुलाचीन भी कहते हैं, क्षीर चंपा भी कहते हैं, स्वर्ण क्षीर भी कहते हैं। इस तरह से अलग-अलग भाषाओं में इसके अलग-अलग बहुत सारे नाम हैं। आप किस नाम से इसे जानते हैं हमें ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इसके हरे हरे पत्ते होते हैं, मोटे और कड़क होते हैं, और फूल दोस्तों इस तरह से होते हैं, देख लीजिए। दोस्तों, चंपा के तीन प्रजाति होते हैं। एक पीला फूल वाला होता है, एक सफ़ेद फूल वाला होता है और एक गुलाबी फूल वाला होता है। तो ये जो आप देख रहे हैं यह सफ़ेद फूल वाला है। दोस्तों, यह पौधा भारतवर्ष में हर जगह देखने के लिए मिलता है। यह पौधा छाएदार होता है और काफ़ी छत्तेदार होने की वजह से इसके नीचे बहुत ठंडक होता है और इसकी ऊंचाई कम से कम 10 से लेकर 15 फुट तक पाया जाता है और बहुत से गार्डनों में छोटे-छोटे कलम करके भी लगाए जाते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस पौधे को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब हम इसके फायदे के बारे में बात करें कि यह फूल और ये पत्ते हमारे लिए कितने फायदेमंद हैं। दोस्तों, यह चंपा का पौधा आयुर्वेदिक गुणों से भरा हुआ है। यह हमारे शरीर के अनेकों बीमारियों को जड़ से ठीक करने की ताकत रखता है। दोस्तों, अर्थराइटिस का दर्द, घुटनों का दर्द या नसों के दर्द में यह बहुत ही फायदेमंद है। इसका उपयोग कैसे करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, आप ध्यानपूर्वक सुनो। दोस्तों, चंपा के फूल, पत्ती और जड़ तीनों चीज़ों को हरा हरा ले लीजिए और उस तीनों चीज़ को पत्थर के सिल में पीस लीजिए। पीसने के बाद किसी सूती या कॉटन के कपड़े में डालकर इसका रस निचोड़ लीजिए। तो दोस्तों, अगर 100 एम एल रस निकला है तो उसमें 100 एम एल सरसों का तेल डालना है और 100 एम एल जैतून का तेल और 100 एम एल तिल का तेल और 10 ग्राम हल्दी का पाउडर और 10 ग्राम सोंठ का पाउडर। तो दोस्तों, सबको मिलाकर आग पे पका लीजिए और पकाने के बाद जब तेल ठंडा हो जाए तो उसे किसी कपड़े से छान कर उसका स्वस्थ साफ तेल निकाल लीजिए और किसी बोतल में, शीशी में भर लीजिए और फिर आप इसे किसी भी दर्द में इस्तेमाल कीजिए, आपको अवश्य फायदा होगा। यह चंपा का पौधा त्वचा रोग के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है।
अगर शरीर में किसी भी तरह का त्वचा रोग है, त्वचा रोग में जैसे दाद, खाज, खुजली, सोराइसिस या किसी भी तरीके का इन्फेक्शन या फिर बालों के अंदर का इन्फेक्शन तो हर तरह के त्वचा रोग में यह चंपा का पत्ती काफ़ी फायदेमंद है। आपको क्या करना है, कैसे उपयोग करना है, वह विधि मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, चंपा के कोमल कोमल पत्तों को तोड़कर पत्थर के सिल में पीसकर या मिक्सर में पीसकर इसका रस निकाल लीजिए। तो दोस्तों, अगर 100 एमएल रस है तो उस 100 एमएल रस में 50 एमएल चंदन का तेल डालिए और 25 ग्राम कपूर का तेल या फिर डायरेक्ट कपूर डालकर मिलाकर इसे आग में रखकर पकाइए। पकने के बाद जब चंपा के पत्तों का रस जल जाए, बच जाए सिर्फ़ तेल और कपूर का अंश, तब उस तेल को आप ठंडा करके रख लीजिए। किसी भी प्रकार के त्वचा रोग में लगाइए, आपको फ़ायदा होगा।